हाय एवरीवन, जो बच्चे कंफ्यूज हैं कि कैसे Admit Card में क्या फिल करना है, तो जिन बच्चों का कल 9 जनवरी को एग्ज़ाम है तो Admit Card में आपको क्या फिल करना है, what to fill in the admit card. So देखिए गाइस, इस टाइप से आपको Admit Card का प्रिंट निकालना है और प्रिंट कलर्ड होना चाहिए, कलर्ड प्रिंट निकालिए, ये मैं आपको रिकमेंड करूँगा। सबसे पहले कि आपको किस तरीके से और क्या-क्या चीज़ें फिल करनी है कि how to fill the self declaration form, कैसे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को फिल करना है। तो यहाँ पर दे रखा है कि क्या आपको फीवर है, कफ है, ब्रेथलेस है, मतलब अगर आपको कोई ऐसा सिम्टम है तो आप फिल कर सकते हैं, ठीक है। बाकी आपको जो मेन पॉइंट्स हैं जो ज़रूरी हैं फिल करने में, मैं बता देता हूँ कि अगर आपको ऐसा कोई सिम्टम नहीं है, आप कोरोना से इन्फेक्टेड नहीं है, तो आप ये वाली चीज़ फिल करें जो मैंने यहाँ पे फिल करी हुई है। Been in a close contact with the confirmed case of COVID nineteen, तो आपको यहाँ पे क्रॉस कर देना है, ठीक है, क्रॉस टिक कर देना है ऐसे। उसके बाद में कि not been in the close contact with suffering COVID nineteen and not under mandatory quarantine, तो आप करेंगे टिक यस, ठीक है। और ये ब्लू पेन से करें, बोल ब्लू पेन से, पहले में क्रॉस किया है, दूसरे में ठीक है, और फिर उसके बाद में ऐसे क्रॉस। फिर से बता रहा हूँ, पहले वाले में क्रॉस करना है, दूसरे वाले में टिक का साइन करना है सही का, और फिर क्रॉस करना है, ओके। जैसे जिस सिटी से आप जा रहे हैं, जैसे जो सिटी आपका, अगर आपकी सिटी सेम ही है तो आप अपनी सिटी का नाम लिखें सिर्फ, और कुछ मत लिखें, और जिस डेट को आप एग्जाम देने वाले हैं वो डेट लिख दें, ठीक है। या जिस डेट को आप वहाँ उस सिटी में पहुँच रहे हैं, अराइवल डेट लिखना। जैसे मैं हिसार से हूँ तो मैं हिसार से एग्ज़ाम देने के लिए जाने वाला हूँ तो मैं लिखूँगा हिसार, और मेरा एग्ज़ाम रोहतक में है तो मैं लिख दूँगा कि मैं रोहतक में आया हूँ हिसार से, और मैंने ये डेट डाल दी है। इसके बाद में बच्चे की जो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो है वो यहाँ पे पेस्ट करनी है। Left hand thumb impression, candidate का लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन लगाना है, पेरेंट्स के सिग्नेचर करने हैं यहाँ पर गाइस, और जो कैंडिडेट सिग्नेचर है इसको खाली छोड़ना है, इसमें हमें कुछ नहीं फिल करना, ध्यान रखिएगा। ये जो मैंने बॉक्स बताया है इसमें कुछ नहीं फिल करना, ठीक है। और मैं रिकमेंड करूंगा आपको कि एटलीस्ट दो प्रिंट आप लेकर के जाएं कि कुछ प्रॉब्लम हो जाए तो आप दूसरा प्रिंट यूज़ कर सकें, ओके। इसमें एग्जामिनेशन हॉल में ही टीचर के सामने साइन करने होंगे कैंडिडेट को। बाकी सब चीज़ें देख लो, ये चीज़ें आपको फिल करनी है। What to fill in admit card मैंने आपको कंप्लीट डिटेल बता दी है। और अभी जो बच्चे एग्जाम के लिए जा रहे हैं तो I would recommend one thing guys कि आप लास्ट मोमेंट में एक चीज़ कर सकते हैं कि Accent Sainik Wing ऐप को डाउनलोड करिए। यहाँ पे बहुत सारा फ्री Study Material है जो आप पढ़ सकते हैं। और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से स्पेशल एक चीज़ हमने डिजाइन करी है, आप स्टोर सेक्शन में जब जाएंगे, पहले आपको डाउनलोड करना है Accent Sainik Wing को, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा इस ऐप को डाउनलोड करने का। ऐप डाउनलोड करने के बाद में आपको स्टोर वाले सेक्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही स्टोर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आएंगे 125 मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चंस। इस पे क्लिक करके ये सिर्फ 49 रुपीज़ का है, इसको आप परचेज कर सकते हैं और लास्ट मोमेंट पे जीके के क्वेश्चन पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके के कलेक्शन, जीके के क्वेश्चंस का कलेक्शन एक 1500 MCQs का भी है। इसके अलावा इसमें अगर आप सैम्पल पेपर देखना चाहते हैं तो सैम्पल पेपर भी अवेलेबल है गाइज इसमें, ठीक है। तो वो भी आप देख सकते हैं। इट्स अप टू यू कि आप इसमें क्या डाउनलोड करना चाहते हैं, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है।
जैसे यहाँ पे मैंने स्टोर पे क्लिक किया तो और भी बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल है, स्टोर में जा करके आप परचेज कर सकते हैं। मैथ्स के क्वेश्चन, जीके के question, whatever you want to purchase you can purchase. तो अभी डाउनलोड करिए Accent Sainik Wing ऐप को, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है। तो मैंने जो आपको चीज़ें बताई है कि Admit Card में क्या-क्या चीज़ें फिल करनी है, इसको फिर से डिस्प्ले कर देता हूँ। इसमें क्रॉस करना है, इसमें टिक करना है, इसमें क्रॉस करना है। फिर जो भी सिटी में आप जा रहे हैं वो सिटी फिल कर दें, और किस डेट को आप सेम डेट को पहुँच रहे हैं तो लिख दें कि सेम डेट को हम 9 जनवरी को ही पहुँच रहे हैं। ओके, और फ़ोटो लगानी है, थंब इंप्रेशन लेफ्ट हैंड का होना चाहिए, और ये सिग्नेचर पेरेंट्स के, और ये बॉक्स खाली छोड़ना है। Thank you so much. Download करिए Accent Sainik Wing ऐप को।